जो मकसद से वर्फबोर्ट बनाया गया है जो वक्फ का माल गरीब हों के तक पहुंचना और गरीब उसमें वक्फ के माल में डॉलर फुना है वो पूरे चीजों में एक फिट कैंडिडेट सेयद मौमद अली अलहुसेनी साहब क्यों मैं यह उम्मीद से देख रहा हूँ ऐसे कैंडिडेट्स ऐसे पड़े लिखे कैंडिडेट्स ऐसे जबर्दस कैंडिडेट्स अगर वफबोर्ड में रहेंगे तो वफबोर्ड का जो नेगेटिव जो प्रवगंडे चल रहा है उसको पॉजिटिव में तबदील करने में यह कामियाब रहेंगे वाफबोड के लिंबर हैं, वोटर्स हैं, मैं उनसे सबसे बुजारिश करता हूँ अली बाबा को अपना खीमती होट देगर बारी एक्सरस से खामियाब करें असलाम आलेकुम, गुड इवनिंग जैसे कि आप सब जानते हैं, करनाटका में स्टेट कमिटी मेंबर्स वाफबोड का एलेक्शन होने जा रहा है ऐसे वक्त में जब स्टेट जो वाफबोड के उपर ही सवाले निशाना बनाया जा रहा है वाफबोड के बहुत सारे internal issues हैं, चाहे वो कमिटी मेंबर्स को लीजिए, प्रापर्टीज को मैनेजमेंट करने के लिए लीजिए जो प्रापर्टीज गबन हुए हैं और उनके जो legal issues हैं, उनको लेकर जो issues हैं वो एक तरफ उसके अलावा खुद वफबोर्ड के अपर ही सवाले निशाना बीजेप और आरेसेस और संग परिवार के तरफ से होते जा रहे हैं ऐसे वक्त पर वफबोर्ड एक सेंटर अफ अट्रैक्शन और सेंटर अफ कुशनिंग में है ऐसे वक्त में जो एक्षन होने जा रहा है करनाटका स्टेट में बहुत ही एहम एक्षन है और इस एहम एक्षन में हमारे सामने छे कैंडिडेट्स हैं तो मैं तमाम जो वफबोर्ड के जो वोटर्स हैं उससे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि गुलबरगा के सियद अली अलहुसेनी साहब जो करनाटका जो खाज़ा एजुकेशन कमिटी के जो चेर्मेन है और खाज़ा बंदे नवास गिस्त दराज के सज़दे नशीन है बहुत एक एबल कैंड़ियट है हर पारमेटर्स में इनों वफबोर्ड के मेंबर चुनने के लायक है चाहे वो एजुकेशन पारमेटर्स में लीजेए चाहे वो दीनी सलायतों के लिए लिए चाहे मैनेजमेंट लीजेए क्योंकि जबसे हम देखते हैं स्कूल, कॉलेज़, इंस्टिटूट जब से ये चेर्वेर बने हैं, एक बहतरी अंदास से इनका जो मैनेजमेंट का तरीखा है, ये निभाते आ रहे हैं, ऐसे वक्त में जब वर्फ बोर्ड के ओपर ही सवाले निशाने आ रहा है, एक बहुत बड़ा चैलेंज नेशनल एसे जब बरदस कैंड़ेट्स अगर वर्फ बोर्ड में रहेएं तो रहेंगे तो नेगटीव प्रोपोगंडा चल रहा है उसको पॉजि marque तब इल करने में ये कामयाब रहें गयाएं और जो मिस मैनेजमेंट व से इनका और बहुती अबल मैनेजमेंट है इनका और बहुत वोटर्ड के जो वोटर्स हैं उसे रिक्वेस्ट करता हूं कि सेयद अलहुसेनी सहाब को अपना खीमती वोट दे कर ये जो वोटर्ड है इसको मजबूत करें और हमारे जो प्रॉपर्टीज हैं इसको तहफूस करने में इनकी मदद करें गुलबर्गा हजरत खाजा बंदा नमास रह्मतुल्ला अलहे के शजादा नुशीन सेयद महुमत अलियल हुसेनी सहाब जो वोट बोर्ड के एलेक्शन में अपना नामनेशन दाले हैं मुझे उमीद है कि एक करनाटक में अगर कंपेर करेंगे तो एक खाबिल शक्स एक कैंडिडेट की नजर में वो नजर में मेरी नजर में वो नजर आ रहे क्योंकि الحمدللہ केवियन की एक इंवरसिटी गुलबर गाव में एक जब से उनों जुमेदार बने हैं एक बहुत ही अच्छे अंदाज में उसके एक डवलॉप करना उसका डवलॉपमेंट होना उसके अंदर डिपार्टमेंट साना बहुत सारे education में develop करना तो ये एक development हम देख रहे हैं तो वो एक उम्मीद से हम को क्या लग रहा आने वाले टाइम पे करना अटका के किते district में workboard की जगा है तो इसी तरीखे से education setup, health setup और जो भी वक्फ के इदारों को जो community के लिए charity के नाम पे जो फाइदा होना है जो उनको benefits मिलना है जो उनको आने वाले टाइम पे फाइदे मिलना है एक practical model के इदारों के नजर में उनके हाथ में है आज जो उन्हों इस्तेमाल कर रहे हैं तो मेरी तमाम ओटर से request है करना टका के वक्बोर्ड के जितने भी ओटर्स है आने वाले टाइम पे वक्बोर्ड का सही इस्तेमाल होना और उसकी जो इदारे हैं उसके जो facilities हैं जो मकस्त से वक्बोर्ड बनाया गया है जो वक्फ का माल गरीब हों के तक पहुँचना और गरीब उसमें वक्फ के माल में डॉलप होना है वो पूरे चीजों में एक fit candidate सेयद मौमद अली अलहुसेनी साहाब क्यों मैं यह उमीड से देख रहा हूँ तो पूरे ओटर से request है ज्यादा से ज्यादा लोग उनको ओट करें उनकी खाबिलियत को ओट करें उनको और टाइम है आपके पास अच्छे से study करें जब भी ओट दे रहें आप यही सोंच कर देना है आने वाले टाइम पे यह community का ओट यह लोगों का ओट यह workboard का ओट यह workboard की property का सही इस्तेमाल होंगा इस बार मेरा ओट हाख से होंगा और गरीबों के लिए workboard के लिए रहेंगा बलके पूरे ओटरस अपनी एक नियत करकर उनको ओट देना है मेरी request है तमाम ओटरन से मैं गुलबर का district का SDPI का वाइट प्रिसेजेंट हों और गुलबर का district का मैं दर्वेश कमिटी का पुर्सेजेंट हूँ अल्हमदिल्ला अल्हा का शुकर है और जो अब ये माहल में जो इलेक्षन आया है वकबोट का इलेक्षन ये बहुत नाजूब माहल है अभी तक जितने भी इलेक्षन हुए वो इलेक्शन का मामला अलग था ये जो महाल है बहुत ऐसे महाल में इलेक्शन आया है और इसके काबिल आज वखबोट को समालने के काबिल है हमारे अली बाबा इनको आप जो है न पूरे जिदने भी वखबोट के लिंबर हैं वोटर्स हैं मैं उनसे सबसे उजारिश करता अली बाबा को अपना खीमती होट देगर बारी एक्सरस से कामियाब करें